कि सर्क्य अपिज़न आप जो मैं आपको समझाना चाहता हूं अब देखियेों हमने लास्ट क्लास में कि सेक्शन 60 कर लिया था सेक्शन 60 में क्या था इंकम कि अगर इंकम ट्रांसफर करते हो एर एसेट्स आपके पास है तो वह इंकम आपकी ही मानी जाएगी ट्रांसफर करने का कोई फाइदा है नहीं रीवो केवल में एसेट्स ट्रांसफर करोगे तो कंडीशन मत लगा नहीं इसके बाद आगे देखा जाए यहाँ पर कमीशन स्पाउस का सब्स्टांशल इंट्रेस्ट कर लिया था अब बात करते हैं हम इंकम फ्रॉम एसेट्ट ट्रांसफर टू स्पाउस अब देखिए ध्यान दीजे मान लेते मिस्टर राम और यह मिस्स राम राम ने क्या करा यहां पर इसको पचास अजार रुपे दिए ज्यान दीजेगा राम ने इसको पचास अजार रुपे दिए और मिस्स राम के पास पहले से कुछ सेविंग यानि पहले से कुछ पैसे रख रखे थे बागी के 50,000 रुपे मिसिस राम के पास भी थे मिलाए Total मिसिस राम के पास हो गए 1,00,00 रुपे जब मिसिस राम के पास Total 1,00,00 हो गया तो मिसिस राम ने सोचा कि एक काम करता हूँ कि मैं business start कर लेती हूँ इसने अपना boutique का काम start किया जो कि एक लाग में सफिसेंट सा स्टार्ट कर लिया अब जैसे ही इसने बुटिक का काम स्टार्ट किया First Year का इसका profit First Year का profit इसका आता है support मान लेते हैं 20,000 रुपे का तो सर बीज़ा रुपे का जो profit है यह profit हलाकि सारा effort लगा के Mrs. राम कशां ने कमाया है लेकिं इसके अंदर anickets का कॉंट्रीबुशन भी रहा है किस का कॉंट्रीबुशन ता सब्सक्र יबarta है हुआ हिरा गर मैं एसेट की कांट्रीबुशन की बात सब्सक्राइब ने तो यहां पर जो 20,000 के में बार दिया जाए गा सर एक माना जाएगा उसके हजबन का जो की होगा 10ख और एक इनकम उसकी मानी जाएगी ही 10ख और यह 10,000 इंकम के अंदर जाके क्लव कर दिया जाएगा signal को का है कि अगर किसी हस्ब्एंट ने transfer किया हो तो उसी के उपर provision है देखते हैं क्या कहता है बड़ा simple सा है exam के point भी से बोलूँगा बहुत rare पूछा जाता है यह क्या कहता है income of assets transfer to spouse if an assets other than house property house property के अलावा is transfer by husband to his wife अपने wife को करता है by way of her husband without educate consideration any income कोई भी income from such asset deemed to be income of the transferer तो वो income किसकी मानली जाएगी कोई भी income arise होती है तो transferer की ओव्विस सी बात है this rule और यह rule however does not apply the following case यह rule नहीं लगता where the transfer is full consideration अगर उससे पूरे पैसे लिये थे जो भी asset transfer किया मानली तो जोल्री दिया यह कुछ भी दिया तब नहीं लगेगा leave apart divorce का case हो तब नहीं लगेगा where the asset transfer before marriage marriage से पहले अगर दे दिया हो तब भी नहीं लगेगा क्योंकि हां risk है where the date actual कहता करे where the date of accrual income transfer not spouse transferer मतलब जहां पे date of accrual income जब हुआ transfer is not the spouse मतलब कहने का मतलब उसकी wife नहीं है बाद में उसको income मिला तो उस दिन दे दिये गया when property तो सारी कहानी वही है कि अगर हम किसी को asset transfer कर देते हैं और बिना educate consideration की तो वह income आपकी ही मानली जाएगी एक यह point रहे गया था सर यह इतना important नहीं है लेकिन फिर भी हमने read कर लिया 10 year के अंदर आपके questions given है और आप महां से भी पढ़ सकते हैं और book के अंदर भी था तो वहां से भी पढ़ सकते हैं अब अगले point पे चलते हैं सर clubbing of income में theory है हान जी बिल्कुल theory है और कुछ भी नहीं है इसमें अभी किसी का भी doubt नहीं लूँगा एक्रूवल का मतलब होता है due मैं इसको भेटा हूँ सर एक्रूवल का मतलब होता है due last मैं सभी को मैं point दूँगा कि आप doubt पूछे जिस तरीके से हर class में रहता हूँ मैं यहां पढ़ लेते हैं एक छोटा सा point छोटा सा provision income from asset transfer to daughter-in-law अपने son's wife को दिया if an individual कोई भी transfer assets without adequate consideration his daughter-in-law son's wife को any income arise from such assets will be include the total income of transfer ultimately यह जो chapter है यहां पे जो provision है बनाने का एक ही purpose था कि सर कभी भी कभी ऐसा हो कि कोई income कमा रहा है और income किसी और के नाम कर दे तो हम वापस उठाके उसी के income में जोड़ देंगे अगर देखा जाए टेक्स चोरी के लिए किया गया है तो और इस case के अंदर कई जैन्मन में जोड़ा जाएगा ऐसा नहीं है कि वो बोल दे कि हमारा परपस ही नहीं है तो उसको भी जोड़ा जाएगा तो देखा जाए तो पहले वाला point और यह वाला point same था सबसे major point यह आया था एक क्या था transfer of assets to other other persons associated by with wife एक पर देख लेते हैं क्या provision था हुआ यह Mr. X और Mrs. X Mr. Y और Mrs. Y यानी यह 4 परसन है अब कहा गया कि भाईया आप wife को property दे देते हैं इन adequate consideration में तब यह income जो भी है वो आपकी मानी जाएगी law यह कहता है कहने के पीछे purpose भी है भाईया property तो घर में रह गई आपका यहां पर risk नहीं है कहां जाएगा बाहर लेकिन एक जगह पर बोला गया अगर आपने मंगेतर को property दे दिया तो भी यह उसी को देना है tax क्योंकि आपका risk है वहाँ पे वो लेके चली गई या चला गया तो आपका तो गया वह property यानि अब यहां पे लोगों ने क्या करा चला की करा Mr. X और Mrs. X दोनों मान लेते हैं Mr. X और Mr. Y दोनों friend है यह यह दोनों friend है इसने क्या करा इसकी wife को gift दिया एक property इसकी wife को दे दिया अब तो सर यह आपस में जो Mr. X है और Mrs. Y है यह तो आपस में relative भी नहीं है कुछ भी नहीं है इसने इसको property gift दे दिया तो law के नजरिये में क्या माना गया सर रिस्क है यहाँ पर तो यह property की income इसके उपर taxable हो जाना चाहिए फिर Mr. Y ने भी बोला मैं भी gift दूँगा इसने इसको दिया क्या gift दिया इसका अलग property होगा इसका अलग property होगा जो भी दिया अब देखो हालाकि income जो है वो separately जब भी generate होता था इसने इसको दे दिया अलाकि इसने इसको दे दिया अब इस तरीके से देखा जाए इस property की income पे टेक्स यह देगी normal rule और इस property जो इसको मिला है वो यह देगा तो यह दोनों बच गए एक छोटी से planning के इसको बोला जाता है cross planning तो law ने जब ऐसा देखा कि भाईया तू उसकी wife को क्यों gift दे रहा है और वो तेरी wife को क्यों gift दे रहा है ऐसे situation में एक ऐसा triangle बन गया कि situation में सिर्फ textory है और बहु आपने शादी कर लिया कार्ट चपवा लिया साधी हो गया लेकिन income tax को शादी नहीं मानते जब तक आपको court के अंदर certificate नहीं कर लेते तब तक आपका legally नहीं माने जाता तो बहुत लोग क्या करते हैं property से कैसे बचा जाए अपनी wife को divorce दे देते हैं और आधी property उसके नाम कर लेते हैं और वह legally करवा लेते हैं तो सर रह रहे हैं साथ में हैं सिर्फ property tax planning है यह wife को divorce दे दिया कोई दिक्कत नहीं है रह साथ में रहे हैं और रियालिटी में दोनों साथ रह रहे हैं इस planning यह भी एक tax planning का हिस्सा है सर इस planning के हिसाब से वह अपना income काफी सारा बचा सकते है क्योंकि अगर divorce है तो without educate consideration उसको property दिया जाएगा तो वह उसी की property मानी जाएगी और उसी पर देगे तो यह भी प्रोविजन है तो जैसे जैसे प्रोविजन आता जाता है इस पर अभी तक कोई law नहीं बना लेकिन आने वाले time में बन जाएगा कि साथ में रहने नहीं दिया जाएगा अगर divorce है तो साथ में रहने नहीं दिया जाएगा कुछ ऐसा law बन सकता है यहां बोला गया transfer of assets to other person associated person to the benefited spouse कहता है if an individual transfer assets without educate consideration to some other person किसी को दे दिया associate percent या उससे जुड़ा हुआ था for the immediate आपका deferred benefit his or her spouse उसके wife को या उसके husband को benefit मिल रहा था any income arise from such assets that person associated will be include total income transferer extent of the benefit spouse मतलब उस spouse को नहीं मिलेगा यह मिलेगा किसके अंदर transferer में जोड दिया जाएगा मतलब यह भी चला की चली कुछ दिनों तक चली है यह जैसे ही पता चला government को cancel कर दिया और यह section लेके आ गये बच्चे कह रहें no video चली है देख लीजे refresh कर दिया चली है सर इसके बाद income from business not important मैं reading कर देता हूं normally income from business में क्या है सर बिजनस से जो income होगा where the asset transfer to the spouse मैंने बता दिया daughter-in-law invest into the business income arise transfer from business shall include in the income of transfer जो मैंने इक अभी बताया था assets दिया बुटिक का example लिया था सेम वैसा ही है यह भी minor child का हम सर already done कर चुके है रेमिनेरेशन पहले ही हो चुका है तो यह इस तरीके से clubbing of income खतम हो जाता है इसमें section 65 है जो कि अगर कोई transfer करा जाए लिमेटेड लाइविलिटी partnership firm में कोई asset transfer करता है तो उसके उपर exam में नहीं पूछा जाता पहले हमने exam oriented पूरा complete कर लिया है यह chapter सर और यह था हमारा पूरा clubbing of income इसके बाद देखते हैं हम अलग और क्या करने वाले हैं अभी हम